स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया? ए एक सौ संविधान संशोधन अधिनियम 2018, बी एक सौ पांचवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2021, सी निन्यानवेवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2014, डी नवासीवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2003। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग यानी एनसीबीसी एक सौ दोवें संविधान संशोधन अधिनियम 2018 ने राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्रदान करते हुए संविधान में एक नया अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस बी शामिल किया। इस प्रकार एक सौ दोवें संवैधानिक संशोधन 2018 के बाद एनसीबीसी एक वैधानिक निकाय नहीं रह गया और एक संवैधानिक निकाय बन गया। एनसीबीसी में एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और तीन सदस्य होते हैं, जिन्हें राष्ट्रपति द्वारा उनके हस्ताक्षर और मुहर के तहत वारंट द्वारा नियुक्त किया जाता है। अतः विकल्प ए सही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत इसके संस्थापक सदस्यों में से एक है। दो, राष्ट्राध्यक्षों की परिषद एससीओ की सर्वोच्च निर्णय लेने वाली संस्था है। तीन, क्षेत्रीय आतंकवाद विरोधी संरचना एससीओ के स्थायी अंगों में से एक है। उपर्युक्त में से कितने सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। शंघाई सहयोग संगठन, इसकी स्थापना 2001 में कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस, उज्बेकिस्तान और तजाकिस्तान द्वारा की गई थी। 2017 अस्ताना शिखर सम्मेलन में भारत आधिकारिक तौर पर पूर्ण सदस्य के रूप में एससीओ में शामिल हो गया। अतः कथन एक सही नहीं है। राष्ट्राध्यक्षों की परिषद एससीओ की सर्वोच्च निर्णय लेने वाली संस्था है और इसमें सभी सदस्य देशों के राष्ट्राध्यक्ष शामिल होते हैं। अतः कथन दो सही है। क्षेत्रीय आतंकवाद रोधी संरचना एससीओ के स्थायी अंगों में से एक है और इसका मुख्यालय ताशकंद उज्बेकिस्तान में है। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, रूस, भारत और चीन त्रिपक्षीय समूह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, एक रणनीतिक समूह के रूप में आरआईसी की स्थापना व्लादिमीर पुतिन के नेतृत्व में भारत में तेरहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2021 में की गई थी। दो, समूह की स्थापना अमेरिका द्वारा निर्देशित अपनी अधीनस्थ विदेश नीति को समाप्त करने के लिए की गई थी। तीन, ये तीनों देश परमाणु शक्ति संपन्न है और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक और दो, बी केवल दो, सी केवल तीन, डी एक, दो और तीन।
इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। रूस, भारत और चीन त्रिपक्षीय समूह। एक रणनीतिक समूह के रूप में आरआईसी ने पहली बार 1990 के दशक के अंत में रूस के प्रधानमंत्री येवगेनी प्रीमाकोव के नेतृत्व में आकार लिया। रणनीतिक त्रिकोण का विचार तब वास्तविक हो गया जब रूस, चीन और भारत के पूर्व विदेश मंत्रियों ने सितंबर 2002 में न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा के दौरान मुलाकात की। अतः कथन एक सही नहीं है। समूह की स्थापना अमेरिका द्वारा निर्देशित अपनी अधीनस्थ विदेश नीति को समाप्त करने और भारत के साथ पुराने संबंधों को नवीनीकृत करने तथा चीन के साथ हाल ही में हुई मित्रता को बढ़ावा देने के लिए की गई थी। अतः कथन दो सही है। तीनों देश परमाणु शक्तियां हैं और रूस एवं चीन संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं, जबकि भारत बनने की इच्छा रखता है। अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, सामान्यीकृत वरीयता प्रणाली के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक ऐसी सुविधा है जिसके द्वारा विकसित देश विकासशील देशों में उत्पन्न होने वाली वस्तुओं पर टैरिफ रियायत प्रदान करते हैं। दो, नई दिल्ली में आयोजित दूसरे अंकटाड सम्मेलन के दौरान जीएसपी में अंतर्निहित सिद्धांतों को औपचारिक रूप से स्वीकार किया गया। तीन, यह अधिमान्य व्यवहार प्रकृति में पारस्परिक है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक और दो, बी केवल दो, सी केवल तीन, डी एक दो और तीन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक और दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। सामान्यीकृत वरीयता प्रणाली यानी जीएसपी। सामान्यीकृत वरीयता प्रणाली एक गैर संविदात्मक उपकरण है जिसके द्वारा औद्योगिक रूप से विकसित देश विकासशील देशों में उत्पन्न होने वाले सामानों पर टैरिफ रियायत प्रदान करते हैं। अतः कथन एक सही है। जीएसपी में अंतर्निहित सिद्धांतों को औपचारिक रूप से मार्च 1968 में नई दिल्ली में आयोजित दूसरे अंकटाड सम्मेलन के दौरान स्वीकार किया गया था। अतः कथन दो सही है। विकासशील देश जीएसपी वार्ता में शामिल नहीं है, अधिमान्य उपचार प्रकृति में गैर पारस्परिक है। अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय विनिर्माण नीति 2011 में निम्नलिखित में से किस उद्देश्य को रेखांकित किया गया था? एक वर्ष 2022 तक राष्ट्रीय सकल घरेलू उत्पाद में विनिर्माण क्षेत्र का योगदान कम से कम 25 प्रतिशत तक बढ़ाना। दो, वर्ष 2022 तक 100 मिलियन अतिरिक्त नौकरियां उत्पन्न करना। तीन, वर्ष 2032 तक भारत की अर्थव्यवस्था को 10 ट्रिलियन डॉलर तक बढ़ाना। नीचे दिए गए कूट का उपयोग करके सही उत्तर चुनिए। ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक, डी एक दो और तीन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक और दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। राष्ट्रीय विनिर्माण नीति 2011 वर्ष 2022 तक राष्ट्रीय सकल घरेलू उत्पाद में विनिर्माण क्षेत्र का योगदान कम से कम 25 प्रतिशत तक बढ़ाना। अतः कथन एक सही है। रोजगार सृजन की दर को बढ़ाना ताकि वर्ष 2022 तक 100 मिलियन अतिरिक्त नौकरियां उत्पन्न की जा सके। अतः कथन दो सही है। वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता, घरेलू मूल्यवर्धन और विकास की पर्यावरणीय स्थिरता को बढ़ाना।
इसमें वर्ष 2032 तक भारत को 10 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का उल्लेख नहीं है, अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, पीओके पर नियंत्रण भारत को अफगानिस्तान के लिए एक सीधा भूमि आधारित मार्ग प्रदान करेगा। दो, POK People's Republic of China और पाकिस्तान को जोड़ने वाला एकमात्र माध्यम है। तीन, चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारा पाकिस्तान अधिकृत वाले कश्मीर से होकर गुजरता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर यानी पीओके। पीओके अफगानिस्तान के साथ एक छोटी सीमा साझा करता है, जिससे भारत को अफगानिस्तान को सीधे सड़क मार्ग से जोड़ने में मदद मिलेगी। बदख्शां प्रांत में वाखान कॉरिडोर अफगानिस्तान को पाकिस्तान अधिकृत वाले कश्मीर में गिलगित बाल्टिस्तान से पृथक करता है, अतः कथन एक सही है। POK People's Republic of China और पाकिस्तान को जोड़ने वाला एकमात्र माध्यम है। वर्ष उन्नीस में जब पाकिस्तान ने अपने सीमा विवादों को निपटाने के लिए बीजिंग के साथ एक सीमा समझौते पर हस्ताक्षर किए तो उसने शक्सगाम घाटी चीन को सौंप दी। अतः कथन दो सही है। भारत सीपीईसी का कड़ा विरोध करता है क्योंकि यह पाकिस्तान अधिकृत वाले कश्मीर से होकर गुजरता है। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, पॉक्सो अधिनियम 2012 की धारा चार और छह के तहत पीड़ितों की देखभाल तथा सहायता योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसका उद्देश्य नाबालिग और वयस्क गर्भवती लड़कियों दोनों को एक ही छत के नीचे एकीकृत समर्थन एवं सहायता प्रदान करना है। दो, यह महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के निर्भया फंड के तहत 100 प्रतिशत केंद्र पोषित योजना है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। पॉक्सो अधिनियम 2012 की धारा चार और छह के तहत पीड़ितों की देखभाल तथा सहायता के लिए योजना। इसका उद्देश्य नाबालिग गर्भवती बालिकाओं को एक ही छत के नीचे एकीकृत समर्थन और सहायता प्रदान करना है। अतः कथन एक सही नहीं है। पात्रता मापदंड 18 वर्ष से कम आयु की कोई भी लड़की जो इसका शिकार हुई हो। प्रवेशन यौन हमला पॉक्सो अधिनियम 2012 की धारा चार, गंभीर प्रवेशन यौन उत्पीड़न पॉक्सो अधिनियम 2012 की धारा छह। यह महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के निर्भया फंड के तहत 100 प्रतिशत केंद्र पोषित योजना है। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, नोबेल पुरस्कार के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, मूल रूप से यह पुरस्कार भौतिकी, रसायन विज्ञान, चिकित्सा, साहित्य और शांति के क्षेत्र में प्रदान किया गया था। दो, नोबेल पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला मैरी क्यूरी थी और उन्होंने यह पुरस्कार तीन बार जीता। तीन, रविंद्रनाथ टैगोर 1913 में शांति का नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले गैर यूरोपीय और भारतीय थे।
उपर्युक्त में से कितने कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। मूल रूप से नोबेल पुरस्कार भौतिकी, रसायन विज्ञान, शरीर विज्ञान या चिकित्सा, साहित्य और शांति के क्षेत्र में प्रदान किया जाता था। अतः कथन एक सही है। बाद में वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में आर्थिक विज्ञान के क्षेत्र में छठा पुरस्कार जोड़ा गया, लेकिन इसे आधिकारिक तौर पर नोबेल पुरस्कार नहीं कहा जाता है। नोबेल पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला मैरी क्यूरी थी और उन्होंने यह पुरस्कार दो बार जीता। अतः कथन दो सही नहीं है। कवि और लेखक रविंद्रनाथ टैगोर वर्ष 1913 में साहित्य में नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले गैर यूरोपीय और भारतीय थे। अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, coral bleaching के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, coral bleaching तब होती है जब तापमान, प्रकाश या पोषक तत्वों जैसे पर्यावरणीय परिवर्तनों से तनाव के कारण प्रवाल सहजीवी शैवाल को बाहर निकाल देते हैं, जिससे वे पूरी तरह से सफेद हो जाते हैं। दो, हल्का सफेद रंग कैल्शियम कार्बोनेट के पारभासी ऊतकों का होता है, जो वर्णक उत्पादक प्रवाल विरंजन के क्षय के कारण दिखाई देता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। coral bleaching की परिघटना तब होती है जब तापमान, प्रकाश या पोषक तत्वों जैसे पर्यावरणीय परिवर्तनों से तनाव के कारण कोरल सहजीवी शैवाल को बाहर निकाल देते हैं, जिससे वे पूरी तरह से सफेद हो जाते हैं। अतः कथन एक सही है। हल्का सफेद रंग कैल्शियम कार्बोनेट के पारभासी ऊतकों का होता है, जो वर्णक उत्पादक प्रवाल विरंजन के क्षय के कारण दिखाई देता है। अतः कथन दो सही है। ब्लीच किए गए कोरल विरंजन के स्तर और समुद्र के तापमान के सामान्य स्तर पर आने के आधार पर जीवित रह सकते हैं। अगला प्रश्न है, नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, सी ए ए चार धर्म के आधार पर गैर मुस्लिम समुदायों को नागरिकता प्रदान करता है। दो, यह छह समुदायों के सदस्यों को पासपोर्ट, भारत में प्रवेश अधिनियम 1920 एवं विदेशी अधिनियम 1946 के तहत किसी भी आपराधिक मामले से छूट देता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। नागरिकता संशोधन अधिनियम सी ए ए दो हज़ार उन्नीस। सी ए ए तीन पड़ोसी देशों अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान के छह गैर मुस्लिम समुदायों हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी या ईसाई के प्रवासियों को नागरिकता प्रदान करता है, जिन्होंने 31 दिसंबर 2014 को या उससे पहले भारत में प्रवेश किया था। अतः कथन एक सही नहीं है। इस अधिनियम में कहा गया है कि ऐसे अल्पसंख्यकों को अवैध प्रवासी नहीं माना जाएगा तथा उन्हें पासपोर्ट, भारत में प्रवेश अधिनियम 1920 एवं विदेशी अधिनियम 1946 की धारा तीन के तहत दंडनीय धाराओं से छूट दी जाएगी, अतः कथन दो सही है। दोनों अधिनियम अवैध रूप से देश में प्रवेश करने और समाप्त हो चुके वीजा और परमिट पर यहाँ रहने के लिए दंड निर्दिष्ट करते हैं। अगला प्रश्न है, AK-203 assault rifles के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत और फ्रांस ने वर्ष 2019 में AK-203 assault राइफलों के उत्पादन के लिए एक अंतर सरकारी समझौते पर हस्ताक्षर किए। दो, उत्तर प्रदेश में कोरबा आयुध फैक्ट्री ने सात दशमलव छह दो मिलीमीटर कलाश्निकोव AK-203 assault राइफलों का पहला बैच तैयार किया है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है? यह सही है। ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारत और रूस ने फरवरी 2019 में AK-203 assault राइफलों के उत्पादन के लिए एक अंतर सरकारी समझौते पर हस्ताक्षर किए, अतः कथन एक सही नहीं है। उत्तर प्रदेश के अमेठी में कोरबा आयुध फैक्ट्री ने सात दशमलव छह दो मिलीमीटर कलाश्निकोव AK-203 assault राइफलों का पहला बैच तैयार किया है, अतः कथन दो सही है। Indo Russian rifles private limited Bharat सरकार की मेड इन इंडिया पहल और डीएपी यानी रक्षा अधिग्रहण प्रक्रिया 2020 का पूरी तरह से अनुपालन करती है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज का अभ्यास प्रश्न को। दिवाला और शोधन अक्षमता संहिता 2016 के संदर्भ में हेयर कट शब्द का तात्पर्य क्या है? ए, दिवाला समाधान प्रक्रिया के दौरान कर्मचारियों के वेतन में कटौती। बी, अचल संपत्तियों पर किए गए मूल्यह्रास की तुलना उनके विरुद्ध किए गए प्रावधानों से करना। सी, ऋण समाधान प्रक्रिया के दौरान लेनदारों द्वारा स्वीकार की गई बकाया राशि में कमी। डी, देनदार कंपनी की प्रबंधन टीम का अनिवार्य पुनर्गठन। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।